बारिश ना होने की कारण किशन परेशान था और उसे इस हालत में देख उसका बेटा रेशब दुखी होकर खेट में बैठा था हे भगवान इस साल बारिश नहीं हुई मेरे पापा और गाउं के लोग बहुत परेशान हैं भगवान मैं अपने पापा के लिए और गाउंवालों के लिए कुछ करना चाहता हूं प्रभू मेरी मदद करना भगवान वरुन उसकी मासूम सी प्राटना सुन उसके सामने प्रकट हुए तुम बहुत ही नेक दिल हो तुम्हारा अपने बापा के लिए प्यार देख कर मैं बहुत ही प्रसन्न हुआ और इसलिए मैं तुम्हारे सामने प्रकट हुआ ये लोग जादू इच्छाता ये च्छाता जब भी तुम खोलोगे तो वहाँ बारिश हो जाएगी लेकिन प्रभू जहाँ पर बहुत बारिश होती है वहाँ लोगों का बहुत नुकसान भी होता है तो उस वक्त मैं क्या करूँ मुझे बस मेरे पिताजी की ही नहीं बलकि सभी लोगों की मदद करनी है वाह तुम्हारी इस बात से में प्रसन हुआ तुम बिलकुल भी स्वार्थी नहीं हो सुनो जहाँ बारिश जादा है तो वहाँ तुम प्रातना करके ये छाता खोलना वहाँ बारिश कम हो जाएगी और इस तरह से वहाँ के लोगों का नुकसान नहीं होगा और जहां और जहां बारिश कम है या बारिश बिल्कुल भी नहीं है वहां तुम प्रातना करके ये छाता खोलना तो उस वक्त वहां पर बारिश हो जाएगी ठीक है प्रभू मैं याद रखूंगा लेकिन इस छाते का इस्तेमाल सिर्फ तुम ही कर सकते हो और इसके लिए तुम्हें उस जगा स्वयम जाना होगा इससे तुम्हें परिशानी हो सकती है साथ ही कटिनाई भी हो सकती है लेकिन तुम्हें इस छाते के सहरे लोगों की मदद कर पाऊंगा ठीक है अब मैं चलता हूँ जब कभी भी तुम्हें मुझसे बात करने का मन करें तो बस इसी तरह अपने मन में मुझे याद करना मैं तुम्हारे सामने प्रकट हो जाऊंगा रिशव चाता लेकर घर आ गया बेटा तुम कहां गये थे और ये चाता कहां से लेया है पापा ये एक जादू इचाता है ये भवान वरुन ने मुझे दिया है ताकि मैं लोगों के दुख दूर कर सकूँ मुझे तुम्हारी इन बातों पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं हो रहा ठीक है पापा आपको कल इस बात का पता चल जाएगा भगवान मेरे गाओं में इस साल ठीक से बारिश नहीं हुई है देखिए कि यहां अच्छी बारिश आए और लोगों का जीवन सुखी हो जाए यह तो सच्पुच एक जादू इचाता है देखो बहुत जोरों से बारिश हो रही है मैं बहुत खुश हुआ हाँ पापा अभी ऐसे ही एक एक करके मैं आस पास के सारे गाओं में इसका उपियोब करूँगा और लोगों की मदद करूँगा लेकिन बेटा तुम्हें इससे तकलीव भी हो सकती है कहीं पर कड़ी धूप, कहीं तेज बारिश तो कहीं अपने जैसी हालत क्या मैं इसका उपियोग कर सकता हूँ बेटा नहीं पापा, ये काम मुझे ही करना होगा चंदू चाचा के यहां पर बिल्कुल भी बारिश नहीं होई सारे कुएं तालाब पूरे के पूरे सूख चुके हैं मैं आज ही उस गाओं में चला जाता हूँ बेटा, मगर थोड़ा संबल कर जाना क्योंकि वहाँ पर कड़ी धूप है ऐसा करो, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ नहीं पापा, आप खेत में जाईए मैं जरूर अपना ख्याल रखूँगा भगवान, यहाँ पर तो बिल्कुल भी बारिश नहीं हो पाई क्रिपा करके यहाँ पर अच्छी बारिश ले आईए ताकि ये गाओं अच्छी फसल उगा सके और सबको पानी भी मिले सारे लोग खुश हो जाएं शुक्रिया भगवान अब तो चंदू चाचा भी खुश होंगे कल दूसरे गाओं जाना होगा बेटा बिमला मौसी की यहाँ हर साल बार आजाती है ठीक है तो कल वहीं जाता हूँ पर तुम वहाँ कैसे जाओगे मैं भी तुमारे साथ चलता हूँ पापा मा घर पर अकेली होंगी आप घर पे ही रुकना मैं जाओंगा विमला मौसी के वहाँ भगवान यहाँ पर तेज बारिश हो रही है बार भी आ गई है यहाँ के लोगों का जीवन सुखी हो इसके लिए जितना पानी जरूरी है उतना ही पानी उन्हें मिले बार जल्दी से खत्म हो जाए और लोग सुरक्षित रहें इसलिए अपना छाता खोल लिया और धीरे धीरे बारिश रुक गई यहाँ तक कि बार का पानी भी कम हो गया सारी लोग हैरान रहे गए पेटा तुम इतने पाने में कैसे आए यह मेरा छाता मुझे यहाँ ले आया और इस छाते की बदौलत भगवान की क्रिपासे यहाँ बार भी कम हो गई और बार भी बहुत बहुत शुक्रिया बेटा तुम अपनी परवा ना करते हुए यहाँ पर आए और हम लोगों की जान बचाई परना पता नहीं यहाँ पर क्या अनर्थ हो जाता अब मैं चलता हूँ मासी बेटा तुम तो पूरे भी गय हो पहले अपने कपड़े बदर लेना और फिर अपने घर जाना परिक्षित तुम ठीक तो ओना बेटा मुझे तुमारी बहुत चिंता हो रही थी हाँ पापा मैं बिल्कुल ठीक हूँ अब वहाँ बाड का खत्रा भी नहीं है चल चल कर तुम्हारे पैरों में च्छाले पढ़ गए बेटा अब से तुम आराम करना भगवान आपका लाख लाख शुक्रिया आपने मेरी प्रातना सुनकर मेरे और मेरे आसपास के गाउं में खुशाली लाई है मैं प्रसन हूँ तुमने स्वयम तकलीफ उठा के लोगों की मदद की है तुम्हारे पैर बहुत जल ठीक हो जाएंगी अब भी तुमें और भी बहुत सारे काम करने है प्रभू आपने मेरे पैरों के छाले ठीक कर दिये है थैंक्यू भगवान मैं जरूर कल से बाकी गाउं जाकर लोगों की मदद करूँगा बहुत बहुत शुक्रिया प्रभू धरमपर गाउं में अनुष्का नाम की एक प्यारे से लड़की अपने भाई के साथ रहती थी वो कुछ छोटा मोटा काम करके अपने भाई की देख भाल करती थी बीर जरा देखो तो दर्वाजे पर कौन आया है कोई बूरी सी औरत है रुको मैं आती हूँ आप कौन हों मैं अपने गाउ से चली थी इतने में जोर की बारिश शुरू हो गई इसलिए यहां पे कुछ देर के लिए रुक गई हूँ जैसे ही बारिश थम जाएगी मैं चली जाओंगी आप तो भी कई है अंदर आ जाएए नहीं मैं यहीं ठीक हूँ बेटा बारिश जैसे ही थम जाएगी मैं आगे की ओर रवाना हो जाओंगी चाची आपने कुछ खाया पिया है या नहीं बेटा जब मैं घर से निकली थी तो खाके निकली थी पर उसको भी बहुत वक्त हो गया है आप अंदर आ जाएए और इस कपड़े से अपने आपको पोच लीजिए शुक्रिया बेटा चाची हमारे साथ कुछ खाना खा लीजिये ना नहीं नहीं बेटा खाना इतना कम है तुम दोनों को ही पूरा नहीं होगा कोई बात नहीं बात में थोड़े से फल खा लेंगे तीनों ने मिलके खाना खाया चाची आप यहीं सोचाईए रात होने वाली है बारिश अभी कम हो गई है, मुझे निकलना होगा बेटा, तुम्हारा बहुत बहुत शुकरिया तुमने ऐसे हालातों में मुझे सर्फ आसरा ही नहीं दिया बल्कि अपने हिस्से के खाने में से खाना भी दिया संभल कर जाना चाची, अपना खयाल रखना ये लो सूई ये एक जादूई सूई है तुम इससे अलग-अलग तरह के कपड़े सी सकती हो बड़ी-बड़ी रजाया भी सी सकती हो मैं बहुत मेहनत करूँगी शुक्रिया जाची इससे तुम्हें अच्छे पैसे मिलेंगे ये सूई तुम्हारे लिए दिन रात काम करेगी साच लेकिन अगर ये किसी गलत हाथों में पड़ गई तो ये काम नहीं करेगी ये काम में कुछ गड़बड कर देगी इसे समहाल कर रखना बहुत बहुत शुक्रिया, चाची, फिर कभी इस तरफ आना हुआ, तो हमसे जरूर मिलना। चलती हूँ, खुश रहो बच्चों। डेडी, तुम क्या कर रही हो। मैं अपना सिलाई का काम कर रही हूँ। अरे बाफ, ये सुई तो बड़ी ही तेज है। देखते ही देखते मेरा कितना काय पूरा कर गई। हाँ दीदी, आज तुम बाजार से घर का सारा सामान लाओगी ना। हाँ हाँ, जरूर। लेकिन उस चाची का बहुत बहुत शुक्रिया। और चादूई सुई तुमहारा भी। हाँ, दीदी, सुई की वज़े से हमारी बड़ी मदद हो गई। कल ही मैं बजार जाकर ये सारी रजाया बेच आऊंगी। हमें थोड़े से पैसे मिल जाएंगे, तो घर के लिए कुछ समान भी ले आऊंगी। तुम घर पे ही रहना और अच्छे से पढ़ाई करना, ठीक है। जल्दी आना। ये देखो, आज अच्छे पैसे मिले। थोड़ा सामान लिया और थोड़े पैसे बच गये। अब तुम्हारे लिए खाना बनाती हूँ। अरे वाह, आज तो दिल खुश हो गया। कितने दिनों बाद हमने पेट भर के खाना खाया है। देखते ही देखते, सुई की मदद से हमने अच्छे पैसे कमाए। घर की हालत अब पहले से बहुत अच्छी हो गई है। हाँ देदी, मैं बहुत खुश हूँ। मैं अच्छे से पढ़ाई करूँगा और आपकी मदद करूँगा। उनके पडोस में रहने वाली उनकी चाची को इस बात से बहुत हैरानी हुई। यू तो चाची कभी भी उनका हालचाल पूछने नहीं जाती थी। इनके घर में इतना बदलाओ। खुच जाकर देखती हूँ की करते क्या है। अरे वा, घर तो तो तुम्हारा बहुत अच्छा लग रहा है। हाँ चाची, हम पहले से बहुत अच्छे दिन देख पा रहे हैं। और पेट भरके खाना भी मिल रहा है। वीर की पढ़ाई कैसे चल रही है। अच्छे चल रही है। लेकिन आज आपको हमारी याद। वीर? नहीं। अच्छा एक बात तो बताओ। इतना सारा बदलाओ आया कैसे। कुछ दिनों पहले एक बूठी चाची हमारे घर आई थी। उन्होंने खुश होकर मुझे ये सुई देती। और इसी सुई की वज़ा से पहले से बहतर और तेजी से काम कर पा रही हूं। और अच्छे पैसे पे जोड़ पा रही हूं। अरे वाह। ये तो बहुत ही अच्छी बात है। चाची मैं आपके लिए कुछ खाने के लिए ले आती हूँ। अनुष्का अंदर गई है। क्यों ना मैं ये सुई ले जाओ। अनुष्का मैं चलती हूँ। देर हो रही है। अरे, मेरे सुई कहां चले गई। मुझे तो कल बाजार जाना है। सुई के बेना मैं क्या करूंगी देदी, सुई तो अब तक कहीं नहीं मिली कहीं चाची ने तो उठा नहीं लिया नहीं, अपनों के बारे में कभी ऐसी बाते नहीं करते उन्होंने कभी अपनों की तरह बरताव किया है अब जब धीरे धीरे हमारे हालाद सुदैने लगे हैं तब जाके वो आ रही है जाने दो मुझे तो बस अपनी सुई चाहिए अब मैं भी फटा फट नए से कपड़े सिलवाऊंगी और फिर बजार में जाकर उन्हें पेज दूगी और फिर धेर सारे पैसे आएंगे अरे ये सब क्या हो रहा है ये सारे कपड़े तो फटे जा रहे हैं मुझे लगता है अब इस सुई का जादू खतम हो गया है मैं इसे अनुषका के घर में वापस रख देती हूं फिर उसका भी काम ऐसे ही चापट हो जाएगा कई दिनों से मेरी सुई नहीं मिल रही है गलती से आप कहीं लेकर तो नहीं गई ना भला मैं क्यों उठाऊंगी तुमने ही यहीं कहीं रख दी होगी मैं तो चली अपने घर ठीक है मुझे भी बहुत काम पड़ा है अरे सुई मिल गई ये देखो वी जरूर ये चाटी का ही काम था अरे ये तो जिन्दा हो गई मेरी सुई कहा थे तुम तुम्हें मैंने पहले ही कहा था कुछ लोगों से साबधान रहना और मुझे हमेशा संभाल के रखना जरूर आज के बाद मैं तुम्हारा बहुत हयाल रखोंगी सुई थैंक यू सुई तो भाद कर दो पाल रखना करो से करना दो जिन्दा ढर खिक पाल की साबते हैं writingsled in are